जब मुकरने लगती है सियासत, तब नारे नहीं बन पाते हैं हकीकत। जब दिखने लगती है इरादों में खोट, तब आवाम करती है वोट से मुकम्मल चोट। जब सच की सियासत मांगे आपका सपोर्ट, तब देखिए मेरे साथ हर वोट की ग्राउंड रिपोर्ट।
उत्तर प्रदेश अब असुरक्षित प्रदेश बन गया है। हाथरस से लेकर प्रतापगढ़ और उन्नाव से लेकर गोंडा तक, चित्रकूट से लेकर बाराबंकी तक, या यूं कहें कोई भी जिला ऐसा नहीं है जहां बड़ी वारदात न हुई हो। सरकार तुम्हारे राज में यूपी बन गया जंगल राज। कितनी बेटियां, कितने उन्नाव, कितने अत्याचार। सरकार तुम्हारे राज में कानून है लाचार। राम कृष्ण शिव की धरती रोए, गंगा बनी आंसुओं की सैलाब। तहजीब रोई, यूपी रोए, रोई बेटियों के ख्वाब। उत्तर प्रदेश में बढ़ता अपराध और अपराध की बर्बरता विभत्स, शर्मनाक और हृदय विदारक है। यह योगी सरकार के कुशासन को दर्शाता है, जहां अपराधियों, बलात्कारियों की जय जयकार, उन्हें संरक्षण देना सरकार के कलयुगी शासन का चेहरा बन गया है। उन्नाव की घटना को याद कीजिए। उस दर्दनाक घटना ने देश को हिला डाला था और हाथरस की विभत्स घटना तो मौजूदा सरकार पर एक बदनुमा दाग है। याद कीजिए, रात के अंधेरे में योगी सरकार ने धर्म की रीति रिवाजों को परे कर अंधेरी रात में उस बेटी के शव को जला डाला। दरिंदगी, हैवानियत, चीत्कार से शमशान भी फूट फूट कर उस रात रोया होगा। ब्रिज क्षेत्र धर्माध्यक्ष श्री कृष्ण की नगरी में अंतिम संस्कार के धर्म से परिवार को दूर रखा गया। साक्ष्य को भी जलाने की कोशिश हुई। विधि विधान के विपरीत पाठ पूजा, मंत्रोच्चारण के विपरीत सूर्यास्त के बाद अंतिम संस्कार किया गया। यह हत्या थी हमारी सभ्यता की, हमारे संस्कारों की और हमारे धर्मों की। यही नहीं, जब कांग्रेस नेता श्री rahul gandhi और श्रीमती priyanka gandhi वाड्रा उस परिवार को न्याय दिलाने के लिए चट्टान की तरह खड़े रहे तो उनके साथ भी कैसा बर्ताव किया गया, ये पूरे देश ने देखा।
मैं ये कहना चाहती हूँ कि जो इस लड़की के साथ हुआ और जो आज भी उसके परिवार के साथ हो रहा है, जो पिछले तीन चार दिनों से उन पर अन्याय पर अन्याय लादा जा रहा है, इसके खिलाफ इस देश की एक एक महिला की आवाज उठनी चाहिए, इस देश के एक एक पुरुष की आवाज उठनी चाहिए, क्योंकि इस तरह का अन्याय कि पहले जो भी उस लड़की के साथ किया गया, उसको झेलते हुए भी सरकार की कोई मदद नहीं मिली। उसका परिवार एकदम अकेला महसूस कर रहा होगा अपने आप को। इसीलिए मैं आपके बीच आई। जब मैंने सुना कि यहाँ आपके समाज, वाल्मीकि समाज ने उनके लिए एक प्रार्थना सभा रखी है, मैं इसलिए यहाँ आई कि आपको और उनके परिवार को कभी ये महसूस नहीं होना चाहिए कि वे अकेले हैं, कि जो उनके साथ हो रहा है उसके खिलाफ हम नहीं लड़ेंगे। हमने कल भी कहा और हम आप सबको से आग्रह करते हैं, अपनी आवाज उठाइए। media के मेरे भाई बहन यहाँ हैं, आप सरकार पर दबाव डालिए, हम राजनीतिक दबाव डालेंगे और इस देश की एक एक महिला सरकार पर नैतिक दबाव डाले। हमारी बहन के साथ न्याय होना चाहिए। हमारी देश की ये परंपरा नहीं है कि उसका परिवार, उसके पिता, उसके भाई उसकी चिता को जला नहीं पाए। ये हमारी परंपरा नहीं है। ये बहुत बड़ा अन्याय है। सूरज सूरज को आ, आ, के अस्त डूबने के बाद किसी के अंतिम संस्कार नहीं किए जाते। परिवार से पूछे ऐसी चीज की जाए और हम सब चुप रहें, बहुत गलत बात है। सबसे ये कहना चाहती हूं कि आज हम प्रार्थना सभा में आए हैं, शोक मनाने आए हैं, लेकिन इससे बढ़कर हम सब यहाँ उपस्थित इसलिए हैं कि हम उस लड़की के साथ न्याय करवाएंगे, इस सरकार पर दबाव डालेंगे। जब तक न्याय नहीं होगा आपकी बेटी के साथ, आपके उनके परिवार के साथ और आपके समाज के साथ, तब तक हम रुकेंगे नहीं। धन्यवाद।
यह अजीब बात है कि घटना को ढकने के लिए, आंकड़ों को ढकने के लिए और तो और शमशान को ढकने के लिए योगी सरकार तत्परता तो दिखाती है, लेकिन उसकी पोल पट्टी भी खुल जाती है। प्रतापगढ़ में पत्रकार सुलभ श्रीवास्तव की मौत को हादसा बताने में योगी सरकार की पुलिस ने तनिक भी देरी नहीं की। दरोगा जी ने दुर्घटना बताकर फाइल बंद कर दी थी।
दिनांक तेरह छह दो हजार इक्कीस को रात्रि दस और ग्यारह बजे के बीच सुलभ श्रीवास्तव ए बी पी न्यूज के सम्मानित पत्रकार हैं। वह लालगंज से media कवरेज कर प्रतापगढ़ की ओर वापस आ रहे थे। कटरा चौराहे के पास में स्थित ईंट के भट्ठे के पास मोटरसाइकिल से गिरकर घायल हो गए थे। वहां पर मौजूद मजदूरों द्वारा उन्हें उठाकर किनारे किया गया और उनके मोबाइल फ़ोन में मौजूद कंटैक्ट लिस्ट के आधार पर संबंधित को सूचित करते हुए एम्बुलेंस को भी बुलवाया गया था और एम्बुलेंस से वह डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल पहुंचे, जहां डॉक्टरों द्वारा उन्हें मृत घोषित कर दिया गया था। उसके पश्चात पुलिस स्थानीय पुलिस टीम एवं मैं एवं सी ओ सिटी द्वारा घटनास्थल का निरीक्षण किया गया। प्रथम दृष्टया यह पाया गया कि वह मोटरसाइकिल से अकेले आ रहे थे और सड़क के किनारे मौजूद खंभा और हैंडपंप जिससे टकराकर मृत्यु होना पाया गया है। घटना के संबंध में अन्य विभिन्न पहलुओं के के बारे में गहराई से जांच की जा रही है और अन्य विधिक कार्रवाई प्रचलित है।
पर भला हो प्रतापगढ़ और प्रयागराज के स्थानीय पत्रकारों का कि उन्होंने न्याय की ऐसी गुहार लगाई कि फाइल दोबारा खुली और सरकार की आंख भी। पर सवाल यह है कि जब निर्भीक पत्रकार अपनी जान की सुरक्षा को लेकर सरकार को चेताता है, पत्र लिखता है, सुरक्षा मांगता है, तो पुलिस सो रही होती है। मुख्यमंत्री को अपने कुर्सी बचाने की चिंता लगी रहती है। उन्हें कहाँ फुर्सत की सुलभ जैसे लोगों की सुरक्षा वो कर सकें। सब कुछ तो इस राज्य में राम भरोसे है। कांग्रेस महासचिव priyanka gandhi ने मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को भेजे पत्र में लिखा है कि यूपी में कई जगहों से जहरीली शराब से हुई मौतों की खबरें आई हैं। अलीगढ़ से लेकर प्रतापगढ़ तक जहरीली शराब के चलते सैकड़ों लोगों की मृत्यु हो चुकी है। ऐसे में एक पत्रकार द्वारा खबरें दिखाने को लेकर शराब माफियाओं से खतरा होने की आशंका बताती है कि प्रदेश में कानून के राज का इकबाल खत्म हो चुका है। यूपी में बलिया, उन्नाव समेत कई जगहों पर पहले भी पत्रकारों पर हमले होते आए हैं। लखनऊ सहित उत्तर प्रदेश में सरकार की नाकामियों की वजह से कोरोना में न जाने कितने लोग मर गए। चरमराई स्वस्थ व्यवस्था की तस्वीर ने योगी सरकार की असलियत बता दी। अलीगढ़ में जहरीली शराब ने सैकड़ों घर उजाड़ दिए। यह जहरीली शराब कई जिलों में लोगों को लील गई। गंगा की लाशों की बाढ़, पंचायत चुनाव में हजारों शिक्षकों की मौत, आगरा के नगला विधिचंद गांव की पांच वर्षीय सोनिया की भूख से मौत, लखनऊ में एक पुलिस वाले ने सरेआम एप्पल के एरिया मैनेजर विवेक तिवारी की गोली मारकर हत्या, लखीमपुर खीरी में तेरह साल की दलित नाबालिग के साथ बलात्कार, उसकी आंखें फोड़ना और बाद में जीभ काट देना, भदोही में ग्यारह साल की दलित नाबालिग की सिर ईंट पत्थर से कुचलकर हत्या। ऐसे न जाने कितने मामले हैं जो योगी सरकार के तगमे हैं, जिसे कभी भी भुलाया नहीं जा सकता।
आगरा में जिस तरह से बाईस लोगों की जान गई वो मानवता को शर्मसार करती है। पिछले चुनाव में आपको याद होगा शमशान और कब्रिस्तान वाला मुद्दा। इस बार हर व्यक्ति को अपने किसी नज़दीकी के खोने का गम है। मुद्दा जिंदगी और मौत का है, क्योंकि सरकार की नाकामियों से लोगों ने सांसों के जाने की तड़पन देखी है और वो इसे भूल नहीं सकते। हर गली हर मोहल्ले में राम नाम सत्य की आवाज़ गूंजी है और हर गांव के गंगा के किनारे लोगों ने लाशों को देखा है।